ये पाइथागोरस के पीछे एक कहानी है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। जब एक लड़का जो है जंगल से बहुत सारे लकड़ियों को लेकर के, क्योंकि पहले जो है जंगलों में बहुत ज़्यादा जंगल हुआ करता था, आबादी बहुत कम हुआ करती थी, तो लोग जो है वो लकड़ी को जो है बाजार में बेच करके अपना पैसा है ना, रुपया पैसा अर्जित करते थे और उसी से अपना जीवन यापन करते थे। तो एक लड़का जो है वो क्या करता था कि जंगल से बहुत सारे लकड़ियों को काट करके जो है वो क्या करता था कि जाकर शहर में, बाजार में जाकर बेचता था। तो वो क्या किया कि एक टोकरी में जो है लकड़ी का, मतलब पांच छह लकड़ियों का एक गट्ठर बना बना करके वो पूरा सरियाए हुए था वो टोकरी में, और उसको बांध करके गट्ठर बना करके चार लकड़ी का गट्ठर, पांच लकड़ी का गट्ठर, सात लकड़ी का गट्ठर, ऐसे बना करके वो टोकरी में लेकर के जा रहा था। तो रास्ते में एक उसे एक मतलब एक बूढ़े से मुलाकात होती है, एक ओल्ड पर्सन से मुलाकात होती है। तो वो ओल्ड पर्सन उससे पूछता है उस बच्चे से कि ये बताओ तुम ये सब कहाँ लेकर जा रहे हो? तो बच्चा बोला कि बाबा मैं ये जो है लकड़ियों को मतलब बाजार में बेचने जा रहा हूँ, इससे कुछ पैसे आएंगे जिससे मैं अपना जीवन यापन करूंगा। तो बूढ़े ने बोचा, बोला कि देखो तुम बाजार में जाओगे, हाट पे जाओगे तो इस लकड़ियों को बेचने, बेचकर तुम्हें पैसा मिलेगी, ठीक है। तो अगर कोई एक लकड़ी लेना चाहेगा, कोई दो लकड़ी लेना चाहेगा, तो तुमको खोलना पड़ेगा उस गट्ठर को, तुमने गट्ठर को बांधा क्यों, ये गट्ठर क्यों बनाया? तो बच्चे ने जो है बहुत ही शालीनता से जवाब दिया कि बाबा ऐसा है कि वहां पे बहुत सारे लोग हाट में जो है ना लकड़ी को वहां पे सेल कर रहे हैं। तो वहां पे जब खरीदार जब पहुंचता है तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट ये है कि वो देखेगा कि कहां पे व्यवस्थित ढंग से चीजें रखी हुई है, क्योंकि हमारी आंखें जो है ना वो अच्छी चीजों को ज्यादा देखना है ना, जल्दी वहां पे अट्रैक्टिव, अट्रैक्ट होता है, वो देखना पसंद करती है। तो वो सबसे पहले बाबा वो जब मेरा ठीक से बांधा हुआ रहेगा लकड़ी का गट्ठर और वहां पे सरियाया हुआ रहेगा, अरेंज किया हुआ रहेगा, तो सबसे पहले लोग आकर मेरे पास आएंगे, और जब वो मेरे पास आएंगे तभी तो मैं उनको लकड़ी सेल कर पाऊंगा। अलग बात थोड़ा सा समय लगेगा उसे खोलने में, उनके मुताबिक उनको देने में, लेकिन मेरा सेल ज्यादा होगा और उससे मैं ज्यादा पैसा अर्जित कर सकता हूं। इसीलिए लोगों को अट्रैक्ट करने के पॉइंट ऑफ व्यू से हमने लकड़ियों का एक गट्ठर बना करके यहां पे टोकरी में लेकर जा रहा हूं ताकि मेरा ज्यादा सेलिंग हो। तो उस पर्सन को बड़ा ही अच्छा लगा, वो ओल्ड मैन को बड़ा ही अच्छा लगा, इसका सोच बड़ा अच्छा लगा। तो उसने कहा कि तुम पढ़ाई कहां तक किए हो? तो उन्होंने बताया कि मेरी पढ़ाई बहुत कम हुई है, लेकिन मैं पढ़ना चाहता हूं।
और वो व्यक्ति जो है उस मतलब बालक को लेकर के जाता है और पढ़ाता है, और बाद में वही बालक जो है वो पाइथागोरस कहलाता है। और वो पाइथागोरस, उन्होंने भी एक थ्योरम दिया जिसको आप यहाँ पढ़ रहे हैं, H square equal to P square plus B square. तो कहने का मतलब मेरा बेसिकली यही है कि देखिए आदमी में जो है ना विधाएं हैं, बस उसको समझने की आवश्यकता है, है कि नहीं, और उसको निखारने की आवश्यकता है। हर हमारे एपीजे अब्दुल, अब्दुल कलाम ने कहा था कि childrens are nothing, childrens are nothing but missiles but without guidance. बच्चे जो होते हैं वो मिसाइल की तरह होते हैं, लेकिन उसको सही गाइडेंस चाहिए, सही डायरेक्शन चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। खैर, तो यहाँ पे H square equal to P square plus B square जो है पाइथागोरस थ्योरम है।